कैसी बदहाली है ये देश में, जहां एक और पूरा विश्व महामारी कोरोना से जूझ रहा है और इससे बचने की तमाम कोशिशें कर रहा है। देश में कोरोना के केस लगातार बढ़ते जा रहे हैं और 100 लोगों की अब तक इससे मौत हो चुकी है। जहां सरकार और प्रशासन संक्रमितों के इलाज में लगी हुई है, वहीं लोगों को घरों में रहने की सलाह दी जा रही है और ज़रूरत का सामान भी लोगों तक पहुंचाया जा रहा है। ऐसे में कुछ ऐसे लोग भी हैं जो सरकार की कोशिशों पर पानी फेरते नजर आ रहे हैं। हाल ही में दिल्ली के निजामुद्दीन में आयोजित मरकज में शामिल हुए तबलीगी जमात में कोरोना वायरस फैल गया है। इनमें तेलंगाना के छह जमातियों की मौत भी हो गई है। तबलीगी जमात की लापरवाही के कारण कोरोना वायरस के संक्रमितों की संख्या तेजी से फैल रही है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक दो दिन में पंद्रह राज्यों में 800 पॉजिटिव मरीज मिले हैं और तबलीगी जमात से जुड़े हुए हैं। वहीं बीते 24 घंटे में 15 मौतें हुई हैं, जिनमें कई जमात से जुड़े हुए हैं। मंत्रालय ने कहा कि एक गलती की वजह से संक्रमण इतनी तेजी से बढ़ा है। इसी बीच देश में मरीजों की संख्या बढ़कर 3730 हो गई है और 104 लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। इनमें से 21 तबलीगी जमात से भी जुड़े हुए हैं। वहीं जिन तबलीगी जमात के लोगों को इलाज के लिए ले जाया जा रहा है, वो अपनी करतूतों से बाज नहीं आ रहे। एक अस्पताल में भर्ती छह कोरोना संदिग्धों पर नर्सों ने बेहद गंभीर आरोप लगाए हैं। जानकारी के अनुसार ये छह लोग निजामुद्दीन में हुए तबलीगी जमात के कार्यक्रम में शामिल हुए थे। नर्सों ने यह आरोप लगाया कि सभी संदिग्ध बिना पेंट के घूमते हैं, अश्लील गाने सुनते हैं, भद्दे इशारे करते हैं और सिगरेट की मांग करते हैं। ये मामला सामने आने के बाद जिलाधिकारी ने जांच के लिए टीम भेजी, जिसके बाद इनके खिलाफ संगीन धाराओं में मुकदमा दर्ज हुआ है। अस्पताल ले जाते वक्त भी ये लोग जगह-जगह थूक कर कोरोना फैलाने की बात कर रहे थे। वहीं महाराष्ट्र के पुणे जिले की शिरूर तहसील में पृथकता की मुहर लगे तबलीगी जमात के 11 सदस्य एक मस्जिद से कथित रूप से भाग गए। जिस दिन उन्हें मुहर लगवाई गई, उसी दिन से वो सभी किसी तरह एक वाहन में बैठकर फरार हो गए। इनकी तलाश की जा रही है। अब सोचिए क्या हो रहा है इस देश में। धन्य है हमारा प्रशासन जो इन लोगों के लिए और इनके अच्छे के लिए इलाज में लगा हुआ है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.